हरे कृष्णा, आज जो हम भजन पढ़ेंगे वैष्णव पदावली से, तीसरा भजन है वैष्णव पदावली का, श्री भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर विरचित। उन्होंने लिखा है ये, श्री गुरु परंपरा के बारे में है। इसकी लाइंस ऐसे हैं, कृष्ण हयते चतुर्मुख हय कृष्ण सेवोन्मुख ब्रह्मा हयते नारदेर मति। तो अभी हम भजन नहीं गाएँगे, हम उसका मीनिंग देखेंगे, क्योंकि हम ये सीरीज़ चलाई है ताकि लोगों को ये पता चल सके कि वैष्णव भजन जो हैं वो कितने शुद्ध हैं। जो आजकल के संकीर्तनों में गाते हैं, लोग कीर्तनों में गाते हैं, वो भजन तो बहुत ही हल्के होते हैं, लेकिन वैष्णव भजन जो होते हैं वो बहुत ही डीप मीनिंग वाले होते हैं। तो आइए इसका मीनिंग देखते हैं। सृष्टि के प्रारंभ में भक्ति का विज्ञान चतुर्मुख ब्रह्मा जी को परम पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण से प्राप्त हुआ था। ब्रह्मा से यह दिव्य ज्ञान देवऋषि नारद को मिला। वैदिक शास्त्रों का संकलन करने वाले महामुनि कृष्ण द्वैपायन व्यास देवऋषि नारद के शिष्य बने। वेदांत दर्शन के शुद्ध द्वैत संप्रदाय के प्रवर्तक श्रीपाद मध्वाचार्य, जो वेदांत दर्शन सीखने हेतु तेरहवीं शताब्दी में व्यासदेव के पास बद्रिका आश्रम गए थे, स्वयं को कृष्ण द्वैपायन व्यास का दास बताते हैं। पूर्ण प्रज्ञ तीर्थ मध्वाचार्य पद्मनाथ तीर्थ के गुरु तथा गति हैं। मध्वाचार्य के दो प्रमुख शिष्य नरहरि तीर्थ एवं माधव तीर्थ हैं। माधव तीर्थ ने परमहंस अक्षोभ्य तीर्थ का शिष्य शिष्यत्व ग्रहण किया। अक्षोभ्य तीर्थ के प्रमुख शिष्य जय तीर्थ थे। जय तीर्थ के शिष्य ज्ञान सिंधु थे। दयानिधि ने भक्ति विज्ञान ज्ञान सिंधु से प्राप्त किया और दयानिधि के सेवक विद्यानिधि विद्याधिराज तीर्थ हुए। उनके शिष्य राजेंद्र तीर्थ हुए। राजेंद्र तीर्थ के सेवक को जय धर्म या विजय ध्वज तीर्थ के रूप से जाना गया। इस प्रकार तुम्हें परंपरा को भली प्रकार से समझ लेना चाहिए। महान संन्यासी श्री पुरुषोत्तम तीर्थ ने अपना ज्ञान अपने गुरु विजय ध्वज तीर्थ जयधर्म की सेवा से प्राप्त किया। पुरुषोत्तम तीर्थ के प्रमुख शिष्य श्री ब्राह्मण तीर्थ थे। उनके सेवक महान व्यास तीर्थ हुए। व्यास तीर्थ के सेवक लक्ष्मीपति तीर्थ थे, जिनके शिष्य माधवेंद्रपुरी गोस्वामी हुए।
माधवेंद्रपुरी के प्रमुख शिष्य ईश्वरपुरी थे तथा उनके दो अन्य शिष्य प्रसिद्ध भगवत अवतार श्री नित्यानंद तथा अद्वैताचार्य थे। सब जगतों के आध्यात्मिक मार्गदर्शन श्री चैतन्य महाप्रभु ने अपने गुरु के रूप में ईश्वरपुरी को स्वीकार करके उन्हें धन्य किया। श्री चैतन्य महाप्रभु श्री श्री राधा कृष्ण से अभिन्न है तथा श्री रूप गोस्वामी के अनुगत वैष्णवों के प्राण हैं। श्री स्वरूप दामोदर गोस्वामी, रूप गोस्वामी और सनातन गोस्वामी विशंभर श्री चैतन्य को महान सुख देने वाले थे। जीव गोस्वामी और रघुनाथ दास गोस्वामी रूप गोस्वामी के अति प्रिय बने। जीव गोस्वामी रूप गोस्वामी के शिष्य थे और अद्वैताचार्य के शिष्य यदुनंदन आचार्य के शिष्य रघुनाथ दास गोस्वामी को रूप सनातन ने अपना तीसरा भाई स्वीकार किया था। रघुनाथ दास गोस्वामी के प्रिय विद्यार्थी कृष्णदास कविराज गोस्वामी थे, जो लोकनाथ गोस्वामी के अंतरंग मित्र थे। वे वृंदावन में साथ रहकर सदा परस्पर कृष्ण कथा की चर्चा करते थे। गदाधर पंडित के शिष्य लोकनाथ गोस्वामी के एकमात्र शिष्य नरोत्तम दास थे। अतः वे कृष्णदास कविराज गोस्वामी के अति प्रिय हो गए थे। नरोत्तम दास ठाकुर के चरणों की सेवा करना विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर की एकमात्र अभिलाषा थी। नरोत्तम दास से चल रही शिष्य परंपरा में विश्वनाथ चतुर्थ आचार्य थे। विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर बलदेव विद्याभूषण के शिक्षा गुरु थे, जिनको उन्होंने श्रीमद् भागवत के सिद्धांत पढ़ाए थे। श्री बलदेव विद्याभूषण के बाद जगन्नाथ दास बाबा जी एक अति प्रमुख आचार्य थे तथा भक्ति विनोद ठाकुर के अंतरंग सखा तथा संगी थे। गौर किशोर को केवल हरि भजन में ही सुख मिलता था। उपरोक्त सभी वैष्णव संत कोटि के भक्त या परमहंस थे। वे सभी भगवान गौरांग के निज आध्यात्मिक परिवार के अंग थे। उनके चरण मेरी एकमात्र गति हैं। मैं भक्तिमय सेवा के प्रति उदासीन हूँ तथा मैं भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर नामक एक त्रिदंडी संन्यासी हूँ। श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर के शिष्य श्री अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद का जय घोष करने हेतु निम्नलिखित श्लोक बढ़ा दिया गया है, जिसे विकल्प रूप में नवे श्लोक के अलावा गाया जा सकता है। तो इसका मीनिंग है, सर्वाधिक यशवान श्री वार्षभानवी दयित दास श्री भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर प्रभुपाद की दीक्षा का नाम था ये।
हमेशा अपने गुरु श्री गौर किशोर दास बाबा जी की सेवा में निमग्न रहते थे। उनके कृपा पात्र प्रधान प्रचारक श्रील अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद, जिन्होंने श्री चैतन्य महाप्रभु की शिक्षा पूरे विश्व को प्रदान की एवं इस प्रकार उन्होंने सभी पतित जीवों पर कृपा एवं दया की। हरे कृष्णा। तो इस तरह से आप इस भजन में क्या देख सकते हैं कि हम किस गुरु परंपरा से जुड़े हुए हैं। हम किन के शिष्य हैं? अभय चरणारविंद भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद के। तो वो किस परंपरा से आ रहे हैं? आपने देखा बीच में श्री चैतन्य महाप्रभु भी आए, माधवेंद्र पुरी भी आए, है ना? तो इस तरह से नारद भी आए, आगे ब्रह्मा जी भी आए। तो हम कौन से परंपरा से जुड़े हुए हैं? इस्कॉन के जो भक्त हैं, जो डिवोटीज़ हैं, उनको ये पता होना चाहिए कि हम किस परंपरा से जुड़े हुए हैं, तभी वो आगे आगे बढ़ सकेंगे। हरे कृष्णा, धन्यवाद।